तो यहाँ पर क्वेश्चन है हमारे पास factorise x square minus three x minus ten is equal to zero. तो देखो फैक्टोराइज करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, solution we have x square minus three x minus ten is equal to zero. सबसे पहले देखो x के साथ कोई नंबर नहीं है तो हम यहाँ पर x के साथ वन मान लेंगे, ठीक है। तो अब इस वन को हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो वन टेन या टेन होगा, कितना होगा टेन। टेन को फैक्टोराइज करेंगे तो टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, यानी कि जो फैक्टर आएंगे वो टू इंटू फाइव आएगा। देखो फाइव इंटू टू करेंगे तो कितना होगा टेन, और फाइव प्लस टू करेंगे तो कितना होगा सेवन, फाइव माइनस टू करेंगे तो कितना होगा थ्री। तो यहाँ पर हमें ये दो कंडीशन वेरीफाई करनी होती है, एक दोनों को मल्टीप्लाई करने पर एसी आ जाए, एसी यानी कि वन इंटू टेन, टेन आ जाए, तो पहला कंडीशन तो वेरीफाई हो रहा है। दूसरा, ये जो फैक्टर्स होते हैं इनको ऐड करना होता है या सब्ट्रैक्ट करना होता है ताकि ये बी के इक्वल आ जाए। बी हमारे पास कितना है, थ्री है। तो देखो फाइव प्लस टू करने पे सेवन आ रहा है, ये इक्वल नहीं हो रहा है तो ये नहीं फॉलो करेगा। लेकिन फाइव माइनस टू करने पे थ्री आ रहा है, ये इक्वल हो रहा है बी के, तो ये फॉलो करेगा, मतलब हम फाइव माइनस टू लेंगे। कितना लेंगे, फाइव माइनस टू लेंगे। अब ये वैल्यू हम इस थ्री के प्लेस पे रखेंगे, यहाँ पे थ्री है ना, यहाँ पे रखेंगे। X square minus five minus two x minus ten is equal to zero. यहाँ से इसको हटा देते हैं, कोई जरूरत नहीं है इसको लिखने की। अब देखो जब इसको इधर मल्टीप्लाई कराएंगे तो साइन को भी कराएंगे और एक्स को भी कराएंगे। X square minus five into x, x minus into minus plus two into x two x minus ten is equal to zero. अब इन दोनों में से एक्स को कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स, देखो एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स बाहर होगा एक एक्स अंदर होगा, तो एक्स माइनस यहाँ से एक्स निकलेगा तो फाइव बचेगा, प्लस यहाँ से हम टू को कॉमन कर लेंगे तो x minus five is equal to zero. यहाँ भी एक्स माइनस फाइव है, यहाँ भी एक्स माइनस फाइव है, इनको कॉमन कर लेंगे तो एक्स माइनस फाइव कॉमन हो गया, तो इधर क्या बचेगा एक्स प्लस टू। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का factorization होगा। अब हमें जीरोज फाइंड करना है। नाउ फॉर रूट, देखो ये हो जाएगा x minus five is equal to zero और x plus two is equal to zero. देखो ये और ये, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के इक्वल है, तो या तो ये नंबर जीरो होगा या तो ये जीरो होगा, तो इसलिए x minus five is equal to zero और x plus two is equal to zero. तो देखो जब ये उधर जाएगा ना इज इक्वल टू के, तो ये हो जाएगा x is equal to five और ये हो जाएगा x is equal to minus two. दस x is equal to five comma minus two are the root. और ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखो यहाँ पर क्वेश्चन है, find the roots of two x square plus x minus six is equal to zero. तो यहाँ पर इसको हमें फैक्टराइज करना है। सॉल्यूशन देखो, सबसे पहले आप क्या करो, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व के फैक्टर फाइंड कर लो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, फैक्टर क्या आ गया टू टू थ्री। तो यहाँ पर देखो हम इसको ऐसे करेंगे फोर इंटू थ्री, देखो टू टू जा कितना होगा फोर, तो फोर इंटू थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व, और फोर माइनस थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा वन। यहाँ पर एक्स के साथ वन है वो लिखा नहीं है, ठीक है, तो बी की वैल्यू यहाँ पर कितनी है वन, तो यहाँ पर ये रख देंगे four minus three. We have two x square plus x minus six is equal to zero, two x square plus यहाँ पर जो बी है यानी कि एक्स के साथ जो वन है उसके जगह पर रखेंगे four minus three into x minus six is equal to zero, two x square plus four x, ये प्लस इंटू माइनस माइनस हो जाएगा, three into x three x minus six is equal to zero. यहाँ से टू और एक्स कॉमन कर लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स प्लस टू टू ज़ा फोर, एक्स निकल जाएगा तो कुछ नहीं बचेगा, एक्स प्लस टू। जब थर्ड स्टेप में माइनस हो तो माइनस साइन कॉमन कर लेंगे, थ्री कॉमन कर लेंगे, थ्री वन जा थ्री, वन राइट नहीं करते हैं, और माइनस साइन कॉमन कर लिया तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स। अब यहाँ पर देखो x plus two, x plus two है, कॉमन कर लीजिए, एक्स प्लस टू, यहाँ पर रिमेनिंग होगा टू एक्स, ये बाहर निकल जाएगा तो बचेगा माइनस साइन, फिर थ्री, और ये बाहर निकल गया तो कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। ये दोनों इक्वल टू होंगे जीरो, ये और ये फैक्टर्स होंगे। अब हम इनके रूट्स फाइंड करेंगे, तो यहाँ पर देखो रूट्स क्या आ जाएगा, ये और ये, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के इक्वल है तो ये जीरो के इक्वल होगा, x plus two is equal to zero, x is equal to minus two.
ये जो टू एक्स माइनस थ्री है इज इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पर two x is equal to देखो ये माइनस थ्री है, उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस थ्री, प्लस राइट करने की जरूरत है नहीं, ये उधर जाएगा तो डिवाइड में जाएगा यानी कि थ्री बाई टू। इस प्रकार से ये क्या आ गया, x के रूट आ गए, एक आ गया x is equal to minus two और एक आ गया x is equal to three by two. तो ये इसका आंसर होगा, आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया factorise under root two x square plus seven x plus five under root two is equal to zero. ये हमारे पास quadratic equation है। ये जो स्क्वायर रूट है ये केवल टू पर है, x पे नहीं है, ठीक है। अब देखो जो स्टैंडर्ड quadratic equation होती है वो होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. A की जो वैल्यू है वो स्क्वायर रूट टू है, यहाँ से बी की जो वैल्यू है वो सेवन है और सी की जो वैल्यू है वो फाइव स्क्वायर रूट टू है, ठीक है। तो यहाँ पर करना क्या होता था, आपको दो काम करना होता था, एक a इंटू सी फाइंड करना होता था और फिर a इंटू सी का जो प्रोडक्ट आएगा उसको फैक्टोराइज करके दो फैक्टर फाइंड करने होते थे। फिर ए सी का जो प्रोडक्ट आएगा उसको फैक्टोराइज करके दो फैक्टर फाइंड करने होते थे। मैं मान लेता हूँ कि जो दोनों फैक्टर हैं वो बी वन बी टू है, यानी कि बी वन और दूसरा बी टू। इन दोनों को ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें, इनका सम बी के इक्वल आना चाहिए, बी मतलब ये सेवन, सेवन के इक्वल आना चाहिए। ये दो कंडीशंस हमें वेरीफाई करनी होती थी। लेकिन मैं आपको इससे भी थोड़ा आसान तरीका बताता हूँ। आप क्या कीजिए, इस नंबर को इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए। क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई। तो चलो फिर मल्टीप्लाई करते हैं, square root two multiply five square root two. आप ध्यान से देखना, मैं इसको थोड़ा क्रम में राइट करता हूँ। Five into square root two into square root two. अब देखो एक आइडेंटिटी होती है आपकी square root n into square root n, इसकी वैल्यू एन होगी, मतलब दो बार अगर सेम नंबर का स्क्वायर रूट है मल्टीप्लाई हो रहा है तो वही सेम नंबर आ जाएगा, स्क्वायर रूट हट जाएगा। तो यहाँ पर square root two into square root two कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। तो वह फाइव टू जा कितना हो जाएगा, टेन, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ एसी कितना आ जाएगा, टेन। इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा, ठीक है। तो इतना दिमाग में आ गया कि पहला जो हमारा प्रोडक्ट ऑफ एसी है ए इंटू सी वो टेन आ गया, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे कितना आ गया, टेन आ गया। देखो अब इसके हमें प्राइम फैक्टर फाइंड करने होते हैं। तो प्राइम फैक्टर एक तो होता है कि अगर छोटा नंबर है तो आप ओरली कर लीजिए मुंह से, लेकिन अगर बड़ा नंबर है तो उसको ऐसे करेंगे, है ना, टू से टू फाइव जो टेन, फाइव वन जो फाइव। तो यहाँ पर आपको दो नंबर दिख रहे हैं, एक टू एक फाइव। तो ध्यान से देखो ये फाइव इंटू टू करेंगे तो टेन हो जाएगा और फाइव प्लस टू करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन।
यानी कि यहाँ पर अगर हम b1 को 5 ले लें और b2 को 2 ले लें और इनको ऐड कर दें तो कितना आ जाएगा, 7 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 7। तो देखो 5 हो गया हमारा b1 और 2 हो गया b2, और इन दोनों का सम देखो b के इक्वल आ रहा है 7, यहाँ पर देखो यहाँ पे 7 है ना, तो 7 के इक्वल आ रहा है, मतलब जहां पर 7 है वहां पर 5 प्लस 2 रख देंगे, ये 5 प्लस 2 इस 7 के प्लेस पे रख देंगे, ठीक है। तो चलें आगे करें इसको, इसको आप राइट कर दीजिए, मैं इसे इरेज कर देता हूँ। Solution, we have square root two x square plus seven x plus five square root two is equal to zero. Employ that square root two x square. देखो जहां पे 7 है हमें वहां पर 5 प्लस 2 रखना है, जो 7 है उसके प्लेस पे क्या रखना है, 5 प्लस 2। सो यहाँ पर हो जाएगा 5 plus 2 into x plus five square root two is equal to zero. इस x को यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे, बाकी चीजें सेम रहेंगी। Square root two x square plus five into x five x plus two into x two x plus five square root two is equal to zero. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। आप ध्यान से देखो, ये वाले ग्रुप में कोई चीज कॉमन लेंगे तो यहाँ से सिर्फ x कॉमन हो सकता है। तो जब यहाँ पर x कॉमन लेंगे तो स्क्वायर रूट टू, यहाँ से एक x निकलेगा, एक बचेगा, प्लस x निकल गया तो यहाँ पर 5 बचेगा। अब यहाँ पर हमारे लिए प्रॉब्लम है, क्या चीज, यहाँ पर हमारे लिए प्रॉब्लम है। तो ध्यान से देखो, जो 2 होता है ना उसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं square root two into square root two. ठीक है, जो 2 होता है उसको हम square root two into square root two write कर सकते हैं। तो यहां पर क्या होगा, मान लो आपने राइट किया square root two into square root two और एक एक्स, ठीक है, तो यहां से अगर आप स्क्वायर रूट टू कॉमन लीजिए यहां से और यहां से प्लस स्क्वायर रूट टू, तो यहां से देखो जब आपने स्क्वायर रूट टू कॉमन कर लिया तो यहाँ पर क्या बचेगा, स्क्वायर रूट टू एक्स बचेगा, और यहां से आपने स्क्वायर रूट टू कॉमन कर लिया तो क्या बचेगा, फाइव इज इक्वल टू जीरो। वापस से मैं इसे टू राइट कर देता हूं। तो आप ध्यान रखना ये चीज कि 2 के प्लेस पर हम square root two into square root two write कर सकते हैं। इसी प्रकार से मान लो 3 होता तो हम 3 के प्लेस पे square root three into square root three write कर लेते, ऐसा हम कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आप देखो ये वह ब्रैकेट वाला जो है square root two x plus five square root two x plus five same same है, तो इसे हम कॉमन ले सकते हैं।
Square root two x plus five common हो गया। तो यहाँ से जब इसको हमने निकाल लिया तो ये बचेगा x और यहाँ पर प्लस और स्क्वायर रूट टू, और यहाँ से ये निकल जाएगा तो इधर कुछ नहीं बचेगा, इज इक्वल टू जीरो। अब एक बार ये टर्म x के जीरो होगा, एक बार ये टर्म x के जीरो होगा, सो क्या हो जाएगा देखो, square root two x plus five is equal to zero और ये वाला x plus square root two is equal to zero. तो जब इसको उधर ले जाएंगे तो ये होगा square root two into x is equal to minus five, x is equal to minus five, ये इंटू में है उधर जाके डिवाइड में होगा स्क्वायर रूट टू, और ये देखो x is equal to उधर जाएगा तो माइनस स्क्वायर रूट टू। तो एक वैल्यू हमारी x की आएगी x is equal to minus five by square root two और दूसरी आएगी x is equal to minus two, यानी कि जीरोज क्या आएंगे x is equal to minus five upon square root two, x is equal to minus square root two. तो ये दोनों हमारे x की वैल्यू होंगे। तो यहाँ पे हम एक लाइन राइट कर सकते हैं, thus the root of x is minus square root two or minus five upon square root two. तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। Find the roots of two x square minus x plus one upon eight is equal to zero. देखो यहाँ पर ना ये क्वेश्चन इसलिए टफ हो जाता है क्योंकि यहाँ पर वन अपान एट दिया है, लेकिन इस क्वेश्चन में कुछ है नहीं। देखो कैसे solution, we have two x square minus x plus one upon eight is equal to zero. Multiply by eight on both side of above equation. Multiply by 8 on both side of above equation. तो देखो ये जो ऊपर इक्वेशन है इस पूरे इक्वेशन में इधर और इधर हमें 8 से मल्टीप्लाई करना है। तो जब 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो ऐसे होगा 8 into two x square minus x plus one upon eight is equal to eight into zero. ये जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो एट टू जा sixteen x square minus eight x plus eight into one upon eight, eight into zero zero.
तो ये देखो एट वन जा एट, ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो बचेगा sixteen x square minus eight x plus one is equal to zero. जब इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो हमें मिलेगा product of A C is equal to sixteen, ठीक है, और इसका फैक्टर होगा four four, four into four sixteen, four plus four eight. देखो product of A C four into four equal to sixteen और जो सम होगा दोनों फैक्टर का B one plus B two वो एट होगा। यहाँ पर बी कितना है, एट है, तो यानी कि हम यहाँ पे रखेंगे फोर प्लस फोर, इसके फैक्टर क्या होंगे फोर प्लस फोर, तो यहाँ पर हम रख देंगे। अब ये हमारी quadratic equation हुई sixteen x square minus four plus four x plus one is equal to zero. यहाँ से इसको ओपन करेंगे सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई होगा तो minus into plus minus four into x four x minus into plus minus four into x four x plus one is equal to zero. अब देखो यहाँ से फोर और एक्स को कॉमन करेंगे, फोर फोर जा सिक्सटीन, एक एक्स माइनस हो जाएगा, बचेगा एक्स माइनस, देखो यहाँ पर फोर एक्स है, यहाँ पर फोर एक्स है, फोर एक्स बन जाए फोर एक्स, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा वन। यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे, देखो हमें यहाँ पर फोर एक्स चाहिए और यहाँ पर वन चाहिए, तो हमें कुछ भी कॉमन नहीं लेना है, तो जब हमें कुछ भी कॉमन नहीं लेना होता है तो हम वन कॉमन लेते हैं। तो यहाँ पर कॉमन करेंगे वन, क्या कॉमन करेंगे वन, तो ये ऐसे ही हो जाएगा फोर एक्स। अब ध्यान से देखना, ये माइनस फोर एक्स था, माइनस साइन कॉमन निकला तो प्लस फोर एक्स हुआ, ये प्लस वन है, माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, minus one is equal to zero. ये bracket four x minus one, four x minus one same same है। देखो यहाँ से four x minus one common लेंगे तो यहाँ पर बचेगा फोर एक्स और यहाँ पर बचेगा माइनस वन, और ये हो जाएगा four x minus one is equal to zero. ये दोनों हमारे फैक्टर हो गए। अब हम इसके रूट्स फाइंड करेंगे। नाउ फॉर रूट्स, तो four x minus one is equal to zero. देखो एक बार ये four x minus one is equal to zero होगा, एक बार ये four x minus one is equal to zero होगा। जब दोनों सेम सेम है तो वही जो जीरो जाएगा वो दो बार आएगा, यानी कि देखो इस वन को उधर भेजेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, फिर देखो इस फोर को उधर भेजेंगे तो वन बाई फोर हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई फोर। और ऐसे ही दोबारा करेंगे four x minus one is equal to zero, तो four x is equal to one और x is equal to one by four. तो यहाँ पर x के रूट क्या मिल जाएंगे, दस the root The roots of x are one upon four and one upon four. तो ये हमारा आंसर होगा, ये हमारे रूट्स होंगे one upon four, one upon four. आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Find the roots of hundred x square minus twenty x plus one is equal to zero, यानी इसके हमें रूट्स बताने हैं। सबसे पहले देखो, आप ए को सी से मल्टीप्लाई करो तो हंड्रेड इंटू वन कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। मतलब प्रोडक्ट ऑफ एसी कितना आ गया, हंड्रेड आ गया। तो आप ऐसे भी देख सकते हो, अगर यहाँ वन लिखा है तो जो ये है वही आएगा, हंड्रेड वन जा हंड्रेड, तो इतना करने की जरूरत ही नहीं है। अब देखो हंड्रेड के फैक्टर फाइंड करेंगे, फैक्टर ऐसे फाइंड करने हैं कि ट्वेंटी आ जाए ऐड करने पे या सब्ट्रैक्ट करने पे, क्योंकि बी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, ट्वेंटी कैसे आ जाए, ऐड करने पे या सब्ट्रैक्ट करने पे। तो यार factorization करने की इसमें कोई जरूरत ही नहीं है। टेन टेन जा हंड्रेड, टेन प्लस टेन ट्वेंटी, टेन टेन जा हंड्रेड, टेन प्लस टेन ट्वेंटी, इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। चलो फिर करें, ये सब हटा देते हैं। तो इसके फैक्टर क्या होंगे, ten ten. We have hundred x square minus twenty x plus one is equal to zero, hundred x square minus, जहां पे ट्वेंटी है वहां पर टेन प्लस टेन राइट कर देंगे, into x plus one is equal to zero. इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, hundred x square minus ten x. अब ध्यान से देखना, ये बाहर माइनस है अंदर प्लस है, तो minus into plus minus, minus into plus minus, ten x plus one is equal to zero. यहां से टेन कॉमन लेंगे और एक्स कॉमन लेंगे, तो देखो टेन टेन जा हंड्रेड, एक एक्स निकल जाएगा, एक एक्स बचेगा, माइनस ये देखो टेन एक्स, ये टेन एक्स निकल जाएगा तो बचेगा वन माइनस। जब तीसरे स्टेप में आपको माइनस साइन दिखे तो माइनस साइन कॉमन कर लो, टेन एक्स यहाँ पर है, टेन एक्स यहाँ पर है, वन यहाँ पर है, वन यहाँ पर है, कुछ भी कॉमन नहीं होगा। तो जब कुछ भी कॉमन नहीं होगा तो वन कॉमन लेते हैं, कितना वन, तो यहाँ पर वन कॉमन कर लेंगे, यानी कि माइनस वन कॉमन कर लेंगे। तो देखो इसका माइनस साइन निकल जाएगा, प्लस साइन आ जाएगा टेन एक्स, और इसके प्लस से माइनस निकलेगा तो माइनस बचेगा वन। तो देखो ये ten x minus one, ten x minus one same same है, इसको कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर बचेगा टेन एक्स, यहाँ से ये कॉमन हुआ माइनस साइन और वन, और ये कॉमन हो गया तो कुछ नहीं बचेगा, इज इक्वल टू जीरो। यानी कितना आ गया ten x minus one, ten x minus one is equal to zero. दोनों सेम सेम है तो एक ही रूट बा, दो बार रिपीट होके आएगा। एक बार इसको जीरो लेंगे, ten x minus one is equal to zero, So ten x is equal to minus one उधर जाएगा plus one, so x is equal to one by ten. इसी प्रकार से ये ten x minus one is equal to zero, ten x is equal to one, x is equal to one by ten. तो आपने क्या देखा कि x के क्या रूट आ गए, one by ten, one by ten. तो आखिरी में राइट करेंगे thus the roots of x are one upon ten and one upon ten. ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। X के रूट्स हो गए one upon ten, one upon ten. So अगर आप चाहते हैं तो आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर राइट डाउन कर सकते हैं। तो गाइज अब बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो सब्सक्राइब तो कर ही देना, लाइक भी कर देना और दोस्तों को भी शेयर कर देना। साथ ही साथ बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपकी क्या क्या क्वेरीज हैं। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।